नमस्कार, मैं नम्रता शुक्ला, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ राइट्स news. आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। तहसील चौरई चांद बिछुआ के समस्त ग्राम पंचायतों एवं ग्रामीण क्षेत्र में बड़े ही हर्षोल्लास के साथ हरछठ त्योहार के पर्व को सार्वजनिक रूप से एकत्रित होकर पुत्रवती महिलाओं ने संतान की प्राप्ति एवं दीर्घायु के लिए यह पर्व उत्साहपूर्वक मनाया। महिलाएं इस दिन स्नान आदि करके बेटी की लंबी आयु की कामना करते हुए निर्जल व्रत रखती हैं। फिर गोबर से लीप कर हरछठ तैयार करती हैं। सबसे पहले कच्चे जनेऊ का सूत हरछठ को पहनाया जाता है। पुत्रवती महिलाओं द्वारा बताया जाता है कि इस पर्व को हलछठ, हलषष्ठी, बलराम जयंती और कहीं कहीं लली छठ के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन पुत्रवती माँ अपने पुत्रों की लंबी आयु के लिए हरछठ माता का व्रत रखते हुए पूजा अर्चना करती हैं। हिंदू धर्म शास्त्रों के अनुसार भाद्र मास के कृष्ण पक्ष की षष्ठी को बलराम जी का जन्म हुआ था, जिसमें बलराम जयंती मनाई जाती है। उल्लेखनीय है कि हलछठ व्रत पुत्रवती महिलाएं अपने पुत्रों की लंबी आयु के लिए रखती हैं। इस दिन व्रत रखने वाली माएँ बिना हल चले धरती का अन्न, वसई के चावल, भैंस का दूध, दही, महुआ आदि वस्तुएं खाती हैं। इस दिन गाय का दूध, दही आदि खाने की सख्त मनाही होती है। इस व्रत में महिलाएं प्रति पुत्र के हिसाब से 6 छोटे मिट्टी के बर्तनों में भुने हुए अनाज को रखती हैं। हलछठ के दिन दिन भर निर्जल व्रत रखने के बाद शाम को बसई के चावल महुए से पारण की परंपरा है, जिसमें महिलाएं सुषमा चौरिया, गंगा चौरिया सैकड़ों की संख्या में महिलाएं उपस्थित रहीं।